सचदेवा न्यू पीटी कॉलेज में विद्यार्थियों के आत्म आकलन के लिए प्रतियोगी टेस्ट श्रृंखला आयोजित की जाती है। इस प्रतियोगी टेस्ट श्रृंखला में उच्च अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को पुरस्कृत करने संस्थान के ही पूर्व छात्र ज्ञानेश मिश्रा विशेष रूप से शामिल हुए। विद्यार्थियों को ज्ञानेश मिश्रा ने जहां पर मोटिवेट किया तो वहीं उन्होंने सचदेवा न्यू पीटी कॉलेज में हुए अध्ययन के दौरान अनुभव को बताया। अंचल के सबसे ख्याति प्राप्त शिक्षण संस्थान सचदेवा न्यू पीटी कॉलेज लगातार विद्यार्थियों को बेहतर शिक्षा देते हुए उन्हें उनके लक्ष्य तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा है और सचदेवा न्यू पीटी कॉलेज ने विद्यार्थियों के आत्म आकलन के लिए प्रतियोगी टेस्ट श्रृंखला आयोजित करता है। इस टेस्ट श्रृंखला के माध्यम से विद्यार्थी अपने आप को परिपक्व करते हैं। टेस्ट श्रृंखला विद्यार्थियों के लिए मील का पत्थर साबित होती है। बता दें, सचदेवा न्यू पीटी कॉलेज ने एक बेहतर पहल की शुरुआत करते हुए अपने ही संस्थान के पूर्व छात्र जो कि यहां पर अध्ययन कर चुके हैं और वर्तमान में विभिन्न स्थानों में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, उन्हें मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित करके विद्यार्थियों का उत्साहवर्धन करा रहा है। इसी कड़ी में इस सप्ताह की टेस्ट श्रृंखला में उच्च अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को पुरस्कृत करने पूर्व छात्र डॉक्टर ज्ञानेश मिश्रा विशेष रूप से शामिल हुए। विद्यार्थियों से चर्चा कर उनके डाउट्स जहां उन्होंने क्लियर किए तो वहीं उन्होंने अपने अध्ययन के दौरान हुए अनुभव को हमसे साझा किया।
मैं 1998 बैच में मैंने एंट्रेंस क्लियर किया था। वन ईयर रेगुलर कोर्स मैंने किया था यहाँ पे सर के मार्गदर्शन में। सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद है सर का मुझे आज मुख्य अतिथि के रूप में बुलाने का। जिस संस्था पे ये सपने देखते बैठ के देखे वहीं पे <laughs> उसी संस्था में अपने सपने पूरे होते हैं और सर के साथ स्टेज शेयर करना मेरे लिए अपने आप में गौरव का क्षण है। और सबसे पहले मैं सर का I am very much impressed with कि सर आज भी अपने आप को कैसे इस कट थ्रोट कंपटीशन और इसमें अपने आप को मेंटेन करके रख रहे हैं, इसमें so relevant that is really I appreciate and I want to learn from him everything and बच्चों को बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक, सब बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हैं। I wish कि वो सब अपनी अपनी फील्ड्स में सक्सेसफुल हों, आगे चल के अपनी फैमिली का, अपना और कोचिंग इंस्टीट्यूट का नाम बनाए और सचदेवा का फ्लैग हमेशा हाई फ्लाई करते रहे, चाहे कितने भी लोग <laughs> आए, Sachdeva should keep on going. हाँ, सर की काउंसलिंग और उस समय तो इतना सारा we didn't have so much of exposure ना, घर के बाद टीचर और घर पे तो एवरीबडी सो मच स्ट्रेस्ड कि आप अपने फियर्स घर पे शेयर भी नहीं कर सकते। वो बेचारे पहले ही इतना आपको लेके स्ट्रेस में है, अगर आप थोड़ा भी बोलो कि मुझे डर लग रहा है या ये है वो है तो एक अलग वो हो जाता था। और उस समय पेरेंट्स के साथ वो अभी जो फ्रेंडली और इतना वो तो नहीं होता था, तो यही एक वेंट आउट जगह है जहाँ पे हम अपनी फियर्स, अपने प्रेशर, अपना स्ट्रेस रिलीव कर सकते थे। तो इट वॉज़ वेरी गुड। और सबसे पहले सर ध्यान यहाँ पे भटकने नहीं देते थे। चार छः महीने वो तीन चार घंटे, चार घंटे की क्लासेस होती थी कि आप इधर उधर कहीं भी भटक जाएं, वो पॉसिबल नहीं था। तो जो चैनलाइज और मोटिवेट करके फोकस रहना जो हमने सीखा यहाँ पे, शायद वो अभी भी कैरी फॉरवर्ड हो रहा है। Thank you so much for that sir.
संस्थान के डायरेक्टर चिरंजीव जैन ने भी इस पहल का उद्देश्य बताया।
देखिए, आज टेस्ट सीरीज में प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए doctor Gyanesh Mishra chief guest के रूप में हमारे यहाँ उपस्थित थे। 98 बैच में इन्होंने तैयारी की थी और आज ये शंकराचार्य मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर हैं पेडियाट्रिक्स मेडिसिन में, पेडियाट्रिक्स में। आ, अच्छा लगता है कि अपने आ, हम ट्रांस में पुराने समय में पहुँच जाते हैं कि यही बच्चा जब खुद की तैयारी कर रहा था तो कैसा था, और आज समाज में एक बड़ा नाम है, एक कॉलेज के प्रोफेसर हैं, मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर हैं और वहाँ पढ़ा रहे हैं। तो अच्छा लगता है कि हम अपने बच्चों को सम्मानित करें जो आज समाज को कुछ दे रहे हैं। देखिए, ज्ञानेश को सत्ताईस साल हो गए मेरे ख्याल से, छब्बीस साल हो गए यहाँ पढ़े, अब छब्बीस साल हम लोग बीच में मिले, लेकिन छब्बीस साल के बाद मिल रहे हैं। तो मैं सिक्सटी के एज में आ गया हूँ, मैं चाहता हूँ इनको भी बुलाऊँ तो नाइन्टी तक तो हो जाएगा मेरा।
लगातार बीते लगभग 30 वर्षों से सचदेवा न्यू पीटी कॉलेज विद्यार्थियों को बेहतर अध्ययन कराकर उन्हें उनके लक्ष्य तक पहुँचा रहा है। यही कारण है कि देश और दुनिया में आज यहाँ के विद्यार्थी विभिन्न स्थानों में अपनी सेवाएँ दे रहे हैं और और संस्थान का नाम रोशन कर रहे हैं। संस्थान की ये पहल कि यहाँ का पूर्व छात्र ही यहाँ पर मुख्य अतिथि होना कहीं न कहीं वर्तमान में अध्ययनरत विद्यार्थियों में जोश भरता है और वो अपने लक्ष्य तक पहुँचने के लिए ज़्यादा मेहनत करते हैं। ACN news के लिए शाहीन।